आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। जो अहंकारी है वे सत्ता में है, घमंडी गठबंधन कहे जाने पर भड़के शशि थरूर, बताया क्यों है इंडिया से दिक्कत। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा के नेता और केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने विपक्षी गठबंधन इंडिया अलायंस को घमंडी गठबंधन कहा है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी के विपक्षी गठबंधन को घमंडी गठबंधन बताने वाले बयान पर कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने पलटवार करते हुए कहा कि जो अहंकारी है वो ही अभी सत्ता में बैठे हैं। सांसद शशि थरूर ने कहा कि सत्ता का अहंकार बहुत झलक रहा है, इसलिए विपक्षी को घमंडी या घमंडी गठबंधन कहना बेकार और अनावश्यक है, क्योंकि जो अहंकारी है वे ही सत्ता में है, यही हम हर दिन देख रहे हैं। शशि थरूर ने कहा कि मुझे लगता है कि स्पष्ट रूप से हमने गठबंधन को जो नाम दिया है वो उनको रास नहीं आ रहा है, वो नाम इनके रोम रोम में बस गया है, इसलिए वे इस तरह की प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। जी हाँ, इतना ही नहीं, उनका इंडिया गठबंधन के नाम से इतनी दिक्कत है कि उन्होंने देश के नाम सिर्फ भारत रखने के लिए फैसले पर भी विचार करना पड़ रहा है। भारत नाम को विशेषाधिकारी देश की कोशिश की जा रही है, जबकि हमारे संविधान में देश का नाम भारत और इंडिया दोनों है, तो उनमें से किसी एक का उपयोग करने में क्या समस्या है। सीडब्ल्यूसी की बैठक पर क्या बोले शशि थरूर? जी हाँ, कांग्रेस कार्य समिति यानी सीडब्ल्यूसी की बैठक पर शशि थरूर ने कहा, मुझे लगता है कि अनिवार्य रूप से प्रमुख विषयों में से एक देश में वर्तमान राजनीतिक विकास और वास्तविक चुनाव संभावनाएं और निश्चित रूप से वे लोग होने जो इंडिया अलायंस की बैठकों में हमारा प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। शशि थरूर ने कहा, हम समिति को ये जानकारी देना चाहते हैं कि यहाँ क्या हो रहा है। हमें उम्मीद है कि चुनाव सामान्य समय पर होंगे, जो कि 6 से 9 महीने दूर है, लेकिन ये भी संभव है कि सरकार चुनाव पहले करा सकती है, जैसा कि हमने सुनने में आ सक रहा है कि और हमें जल्द से जल्द तैयार रहने की ज़रूरत है। अब छत्रपति संभाजी नगर के नाम से जाना जाएगा औरंगाबाद, उस्मानाबाद का नाम भी बदला। जी हाँ, महाराष्ट्र के औरंगाबाद और उस्मानाबाद शहर का नाम बदला गया। एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली महाराष्ट्र सरकार ने औरंगाबाद और उस्मानाबाद जिलों के नाम बदलकर क्रमशः छत्रपति संभाजी नगर और धाराशिव करने की अधिसूचना जारी कर दी है। राजस्व विभाग की ओर से शुक्रवार रात जारी अधिसूचना में कहा गया है कि कुछ महीने पहले मांगे गए सुझाव और आपत्तियों पर विचार किया गया है और उपमंडल, गांव, तालुका और जिला स्तर पर नामों को बदलने का फैसला लिया गया है।
एमवीए सरकार ने नाम बदलने का लिया था फैसला। जी औरंगाबाद और उस्मानाबाद का नाम बदलने का फैसला पूर्ववर्ती महाविकास आघाड़ी यानी एमवीए सरकार की आखिरी कैबिनेट बैठक में लिया गया था। इस बैठक की अध्यक्षता तत्कालीन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के 29 जून 2022 को इस्तीफा देने से ठीक पहले उनकी अध्यक्षता में हुई थी। जी हाँ, बहरहाल इसके एक दिन बाद शपथ लेने वाले मुख्यमंत्री शिंदे और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा था कि इन जिलों का नाम बदलने का ठाकरे सरकार का फैसला अवैध है, क्योंकि राज्यपाल ने उन्हें राज्य विधानसभा में बहुमत साबित करने के लिए कहा था, जिसके बाद उन्होंने ये फैसला किया था। औरंगाबाद का नाम बदलकर संभाजीनगर किया गया था। जी हाँ, शिंदे नीत कैबिनेट से पिछले साल जुलाई में औरंगाबाद और उस्मानाबाद का नाम बदलकर क्रमशः छत्रपति संभाजीनगर और धाराशिव करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी थी। एमवीए सरकार की आखिरी कैबिनेट बैठक में औरंगाबाद का नाम बदलकर संभाजीनगर कर दिया गया, लेकिन शिंदे सरकार ने इसके आगे छत्रपति जी जोड़ दिया। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएगी आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ ये निरीक्षण अंसारी के साथ नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।